A B H A Abha Abha card भी तेजी से बनाए जा रहे हैं। लोगों का आधार कार्ड का पता है, आभा कार्ड का थोड़ा अभी कम पता है। आज मोदी की गारंटी वाली गाड़ी से अनेक साथियों को लाभ मिल रहा है।
तो सुना दोस्तों आपने, प्रधानमंत्री जी द्वारा सभी का एक नया कार्ड बनाया जा रहा है और इस कार्ड को सभी को बनवाना पड़ेगा। यानी कि आपके फैमिली में अगर पांच लोग हैं ना, तो पांचों लोगों का दोस्तों अलग अलग कार्ड बनेगा। ऐसा नहीं कि एक ही कार्ड से पूरे फैमिली में काम आएगा, ऐसा नहीं है। सभी का दोस्तों अलग अलग कार्ड बनेगा, सभी को अलग अलग बेनिफिट मिलेंगे। और सबसे अच्छी बात यह है कि इस कार्ड को बनाने के लिए आपको कहीं पर भी जाने की जरूरत नहीं है। आप घर बैठे ऑनलाइन अपने मोबाइल फोन या लैपटॉप से दोस्तों इस कार्ड को बना सकते हैं, जिसके लिए बस आपके पास आधार कार्ड होना चाहिए। आधार कार्ड से दोस्तों आपका ये कार्ड जो है बन जाएगा। तो कैसे आप इस कार्ड को बनाएंगे, क्या क्या इसके बेनिफिट है दोस्तों, सारी चीजें इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा। तो उसके लिए आपको करना क्या होगा, इस वीडियो को लाइक करना है एंड कंटिन्यू गाइस इस वीडियो को देखते रहना है।
दोस्तों इस कार्ड को बनाने के लिए सबसे पहले अपने मोबाइल फ़ोन या लैपटॉप में कोई भी एक ब्राउज़र को ओपन कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर दोस्तों आपको टाइप कर लेना है A B H A card, जैसा कि आप देख सकते हैं, और सर्च कर देना है। आपके सामने पहला लिंक आ जाता है A B H A A B D M, आप देख लीजिए, इसी लिंक के ऊपर क्लिक कर लेना है। आपके सामने दोस्तों गवर्नमेंट का पोर्टल ओपन हो जाता है, नेशनल हेल्थ अथॉरिटी का आप यहाँ पर देख सकते हैं। अब यहाँ पर दोस्तों आपको करना क्या है, create A B H A number के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे आपके सामने दोस्तों यहाँ पर दो डॉक्यूमेंट का नाम आ जाता है। आप आधार कार्ड से भी दोस्तों इस कार्ड को बना सकते हैं और दोस्तों आप अपने ड्राइविंग लाइसेंस से भी इस कार्ड को बना सकते हैं। ठीक है, ये दो डॉक्यूमेंट का ऑप्शन दिया है। तो आधार कार्ड सबके पास है, तो मैं आधार कार्ड वाला आपको बताने वाला हूँ। तो चलिए हम आधार कार्ड के ऊपर क्लिक करते हैं। उसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे तो टोटल चार स्टेप में आपका ये कार्ड बनकर तैयार हो जाएगा। उसके बाद आप डाउनलोड कर पाएंगे। ठीक है, पहले स्टेप में आपको करना क्या होगा, सबसे पहले अपना आधार नंबर यहाँ पर ये जो बॉक्स दिए हैं इसमें टाइप कर देना है। ठीक है, उसके बाद यहाँ पर टर्म एंड कंडीशन दिया हुआ है, I agree कर लेना है। ये जो कैप्चा कोड है इसे यहाँ पर आपको कैलकुलेट करके टाइप कर देना है इस प्रकार से। नेक्स्ट के बटन पर क्लिक कर देना है। जैसे आप नेक्स्ट करेंगे आपके आधार कार्ड के साथ जो भी मोबाइल नंबर लिंक होगा उस पर दोस्तों एक ओटीपी जाएगा। ठीक है, मोबाइल नंबर के लास्ट फोर डिजिट आप देख सकते हैं, इस पर ओटीपी जाएगा तो वो ओटीपी आपको यहाँ पर टाइप कर देना है। यहाँ पर दोस्तों आपको एक मोबाइल नंबर देना है। यहाँ पर जो मोबाइल नंबर आप देंगे वो आपके इस कार्ड से लिंक हो जाएगा। ए बी एच ए जो कार्ड आप बना रहे हैं ना, उसी कार्ड के साथ आपका ये मोबाइल नंबर लिंक हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर आपको मोबाइल नंबर टाइप कर देना है। उसके बाद नेक्स्ट के बटन पर क्लिक कर देना है। जैसे आप नेक्स्ट करेंगे आपके सामने दोस्तों इस प्रकार से इंटरफेस आ जाएगा। अगर आपका कार्ड पहले से बना हुआ है, जैसे कि हमारा कार्ड पहले से बना हुआ है तो इस प्रकार का इंटरफेस आ गया। लेकिन आप पहली बार जब आप इस कार्ड को बना रहे होंगे तो आपसे दोस्तों कुछ और डिटेल मांगा जाएगा, जैसे कि कम्युनिकेशन एड्रेस हो गया, और आपका नाम, पिताजी का नाम, ऐसा कुछ, ठीक है। तो सब आपको फिलअप करके बस सबमिट करेंगे तो इस प्रकार से आपके सामने जो आपका कार्ड बनकर आ जाएगा। अब जिसका जिसका कार्ड पहले से बना है वो क्या करेंगे, यहाँ पर दिया है री के वाई सी वेरिफिकेशन, ठीक है, तो इसके ऊपर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर कंटिन्यू के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे आप कंटिन्यू करेंगे थोड़ा सा वेट करना है, आपके आधार कार्ड के साथ जो मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड है उस पर ओटीपी जाएगा, वह ओटीपी आपको यहाँ पर टाइप कर देना है। उसके बाद कंटिन्यू के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे आप कंटिन्यू करेंगे यहाँ पर आपको वेट करना है। वेट करने के बाद दोस्तों आप देखेंगे यहाँ पर जो आपका री के वाई सी है ये सक्सेसफुल हो जाएगा। आप देख सकते हैं सक्सेस लिखा हुआ आ चुका है। इसे अब आपको क्लोज कर देना है। जैसे आप इसे क्लोज करते हैं आपका यहाँ पर कार्ड दोस्तों देखने को मिल जाता है, आप यहाँ पर देख सकते हैं। अब आप इस कार्ड को डाउनलोड कर सकते हैं बहुत ही आसानी से। कार्ड को डाउनलोड करने के लिए यहाँ पर डाउनलोड का बटन दिया है, इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपका जो कार्ड है ये डाउनलोड हो जाएगा, आप यहाँ पर देख सकते हैं। चलिए हम इस कार्ड को जो है ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के लिए यहाँ पर आप देख लीजिए इस प्रकार से आपको ये कार्ड देखने को मिल जाता है। इस कार्ड को दोस्तों आप चाहिए तो प्रिंट आउट करके रख सकते हैं, नहीं तो ऐसे ये एक डिजिटल कार्ड है जो कि यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है। अब दोस्तों मैं आपको इस कार्ड के फायदे बता देता हूँ, ठीक है। अगर आप दोस्तों इस कार्ड को bana lete हैं तो ऐसे में क्या होगा, जो भी दोस्तों आप जैसे कि इलाज कराने जाते हैं हॉस्पिटल में या फिर दवाखाना में इलाज कराने जाते हैं तो वहाँ पर दोस्तों आपको अलग-अलग दवाइयाँ मिलती हैं, अलग-अलग आपके टेस्ट किए जाते हैं, अलग-अलग रिपोर्ट निकलते हैं, कौन डॉक्टर कौन सा रिपोर्ट निकाला, मतलब कि ये सारी चीज़ें याद करना तो मुश्किल है, है ना, आपको याद नहीं रहेगा। तो ये सारी जो डिटेल है ना आपका मेडिकल हिस्ट्री, ये दोस्तों इस कार्ड के अंदर सेव रहता है। मतलब कि जैसे कि एक साल दो साल बाद अगर आपको यही मेडिकल हिस्ट्री की जरूरत पड़ेगी तो आप पर्ची खोजते बैठ जाएंगे, आपको मिलेगा नहीं। लेकिन इस कार्ड में दोस्तों आपका सारा डिटेल सेव रहेगा, पुराने से पुराने जो मेडिकल डाटा है ना वो सब दोस्तों आपको इस कार्ड के अंदर आपका मिल जाएगा, समझ रहे हो। तो इस कार्ड को बनाने के बहुत सारे फायदे हैं। आने वाले समय में मीन्स और भी जो स्कीमें हैं उसका भी आप यहाँ पर इस कार्ड के जरिए लाभ ले पाएंगे। यहाँ तक लग रहा है 2024 में काफ़ी सारी चीज़ें नई नई आने वाली हैं। तो अगर आपको दोस्तों यह कार्ड और यह वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक और शेयर करना, साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। Thank you दोस्तों, बाय बाय, टेक केयर।